नमस्कार दोस्तो, स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का आप लोगों के फेरिट चैनल में आ गया है होस्चें दोस राहूल भोच आप लोगों को ये बात बताने के लिए जो की 21 फरवरी 2020 को होने वाली है 21 फरवरी 2020 को आप एक ऐसा लव एक्सपिरियंस करेंगे जो की समाच के सारी बॉंडरिस को तोड़ता है ये कौन सा लव है दोस्तों ये है सेक्शन 377 का लव यानि की एक पुरुष पुरुष से लव कर सकता है एक महिला महिला से लव कर सकती है और ये जो जिस तरीके का लव है दोस्तों यानकी LGBT इसके बारे में एक फिल्म आने वाली है जिसका नाम है शुब मंगल ज्यादा देगे भई आयुषमान खुराना इस दा कॉंटेंट किंग और आयुषमान खुराना कॉंटेंट के ले कुछ भी कर सकते हैं हमें एंटरेनमेंट का डोस वो इतने बहतरीन कॉंसेट के साथ ही ला सकते हैं यो तो अगर बात किजाए दोस्तों तो होमो सेक्शुयलिटी पर बहुत सारी फिल्में बॉलिवुड में नहीं बनी हैं, कुछ-कुछ बनी हैं, कुछ-कुछ गिमिक होती हैं, कुछ-कुछ दोस्तों जो हैं, काफी ज़्यादा हार्ड हीटिंग होती है, जो कि एक कमर्शिल लेवल पर आती है, अब आनन देलराय सहाब, जो कि इतने बड़े और डिरेक्टर हैं, वो इस हिसाब से फिल्म लाए हैं, जो कि है शुबमंगल ज्यादा साफदान, जो कि होमोसेक्श्वालिटी के लिए ट्रीट है, अगर बात की जाए, तो आयोश्मेन खुराना सहाब इसमें एक होमोसेक्श्वल परसन बने हैं, एक बंदे बने हैं, जि इस फिल्म के अंदर शुबमंगल ज्यादा साफदान में होमोसेक्श्वालिटी को भी अलग अंदाज में प्रस्तूत करने की पूरी कोशिश है, प्लस मुझे मेरे परसनल फेवरेट अक्टराज इस फिल्म के अंदर है, तो ये फिल्म धंमाल हो ही सकती है, यानि कि नीना जी और गजराज राओ, हमने इनको वदाई हो में देखाता दोस्तों, क्या जोडी है ये, क्या इनकी कॉमिक टाइमिंग है, और सेम यही जोडी हम दोस्तों इस फिल्म के अंदर भी दुबारा से देख रहे हैं, जहां पर गजराज राओ, अपने ही अलग अंदाज में दि करेगी, देखना दिल्चस्प रहेगा, बट कुछ-कुछ चीजे जो ट्रेलर की दोस्तों मैं शौक रहे गया, वो ये रहे गया कि आयोश्मान खुराना और जो उनका मेल लव पार्टनर बना है, उसके बीच की कि बापरे, इतनी सभा के सामने इस तरीके का एक एंगल दिय हैं, वहीं हम यहाँ पर दोस्तों ऐश्मान खुराना को एक मेल टू मेल किस करते हुए देखते हैं, जो कि हरान करने वाली बाते की बताओ, इतना एक्टर कॉंटेंट के लिए और सिनेमा के लिए, अपने पैशन के लिए बहुत सारी चीज़े कर सकते हैं, वा, more power to you ऐश्म करना चाहता हूँ, शुब मंगल ज्यादा साफधान को लेकर जो की रिलीज हुआ है T-Series में, I know इसको लेकर काफी जादा opposition भी होगा, बट इसे एक सिनेमा के तौर पे देखिए, समाज का दिष्टिकोर देखिए, तो यह definitely film कुछ काम कर पाएगी, आप लोगों को क्या कहन कमेंन सेक्शन में ज़रूर बताएं और सोच का दारा थोड़ा सा बदल के बताएं, एन बने रही है चैनल के साथ, so keep on watching